जी दोस्तों, इडियम्स एंड फ्रेज के सेशन को आगे बढ़ाते हुए आज हम फिर बहुत ही महत्वपूर्ण इडियम्स एंड फ्रेज को लाए हैं। आज का हमारा पहला इडियम्स एंड फ्रेज होगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने 20 इडियम्स एंड फ्रेज को देखा था जो बहुत ही महत्वपूर्ण थे, और इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने 260 इडियम्स देखे थे। आज हम लोग देखेंगे 261 से, ठीक है। तो चलिए, आज का हमारा पहला इडियम्स दिया हुआ है रेड हैंडेड। रेड हैंडेड माने अपराध करते समय, अर्थात बोलते हैं आपको रंगे हाथों पकड़ा गया। तो रेड हैंडेड, रेड हैंडेड का मतलब होता है रंगे हाथों पकड़ना। Exactly while committing a crime और डूइंग समथिंग रॉन्ग। जब आप कोई क्राइम या कुछ गलत करते हैं उसी समय पकड़ जाने को बोलते हैं रेड हैंडेड। क्या बोलते हैं? Red handed. आगे दिया हुआ है red letter day. Red letter day, red letter day को मतलब है सौभाग्य का अत्यंत महत्वपूर्ण दिन, सौभाग्य का अत्यंत महत्वपूर्ण दिन। अब समझिए इसको कैसे आप लोग रिलेट करेंगे। रेड लेटर डे, आप लोग गवर्नमेंट सर्विस के लिए तैयारी करते हैं। मान चलिए जब आपका गवर्नमेंट सर्विस में आप सेलेक्ट हो जाते हैं और गवर्नमेंट आपको याद करने के लिए ध्यान दीजिएगा, गवर्नमेंट आपको एक लेटर भेजता है और वो कैसा होता है? रेड लेटर होता है। कैसा होता है? Red letter. और रेड लेटर जब आपके यहाँ पहुंचता है जिस दिन, वह दिन आपके लिए क्या होता है? बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। क्यों? क्योंकि वह लेटर आपके यहाँ पहुंचा हुआ है। तो रेड लेटर डे का मतलब होता है सौभाग्य का अत्यंत महत्वपूर्ण दिन, अ मेमोरेबली इंपॉर्टेंट और हैप्पी वेकेशंस। नेक्स्ट दिया हुआ है रेड टैपिज्म। रेड टैपिज्म का मतलब होता है लाल फीताशाही। अपने यहाँ गवर्नमेंट की रिवाज है, कोई भी कार्य करेगा तो लाल फीते से उसको बांधेगा और जरूर से जरूर बांधेगा। अर्थात रेड टैपिज्म का मतलब होता है लाल फीताशाही। Strict adherence और excessive paper work and official formalities. अर्थात यहाँ पे फॉर्मेलिटीज, ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज अधिक किए जाते हैं, तो इसी को बोलते हैं रेड टैपिज्म, लाल फीता शाही। नेक्स्ट दिया हुआ है rest on one's laurels. Rest on one's laurels, भूतकाल के उपलब्धियों पर निर्भर रहना, भूतकाल के उपलब्धियों पर निर्भर रहना। लॉरेल्स का मतलब होता है पुरस्कार प्राप्त करना, लॉरेल्स का मतलब पुरस्कार प्राप्त करना। तो ध्यान दीजिए, एक समय बिहार का एक व्यक्ति था जो कौन बनेगा करोड़पति में वो जीता था। तो अब कौन बनेगा करोड़पति एक प्रकार का पुरस्कार उसको मिला, ठीक है। अब वो पुरस्कार जब मिला तो वो उस पुरस्कार पे जीने लगा, अर्थात रेस्ट माने आराम करने लगा। रेस्ट ऑन वंस लॉरेंस, अर्थात वह भूतकाल के उपलब्धि पर निर्भर रहना। तो रेस्ट ऑन वंस लॉरेंस का मतलब होता है भूतकाल के उपलब्धियों पर निर्भर होना, depending on the achievement made in the past. आगे देख लेते हैं हम लोग rhyme on reasons. Rhyme on reason, तो राइम का मतलब होता है तुकबंदी करना, रीजन मतलब होता है समझाना बुझाना, कुछ भी करना। किसी भी कारण से राइम तुकबंदी करके या समझा बुझा के किसी भी कारण से उसे क्या करना है, मना लेना है। तो राइम और रीजन का मतलब होता है किसी भी कारण से, सेंस, लॉजिक और मीनिंग, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं, हमारा अगला इडियम्स दिया हुआ है, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके exam के लिए, इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान दीजिए, दिया हुआ है right hand man. Right hand man नहीं बोलते हैं कि यह मेरा दाहिना हाथ है, दाहिना हाथ का मतलब राइट हैंड मैन है, मुख्य सहायक व्यक्ति है ये मेरा, मेरा यह मुख्य सहायक व्यक्ति है, राइट हैंड मैन है। तो one's most valuable assistance or supporter, उसको बोलते हैं राइट हैंड मैन। नेक्स्ट दिया हुआ है rise like a phoenix from its ashes. ध्यान दीजिएगा, फोइनिक्स का मतलब होता है अमर पक्षी जो कभी नहीं मरता है। फ्रॉम इट्स एसेस, एसेस माने होता है राख, चिता की राख। तो राइज माने उठना, लाइक माने की तरह, अ फोइनिक्स माने अमर पक्षी की तरह, कहाँ से, फ्रॉम इट्स एसेस, अपनी चिता की राख से। अब बताइए चिता की राख से कोई निकल सकता है, लेकिन यह निकल जाती है। तो rise like a phoenix from its ashes, उसी तरीके से उठना जिस तरीके से एक अमर पक्षी अपनी चिता की आ राख से निकलता है, अर्थात बहुत बड़ी समस्या से उबर कर निकल आना, बहुत बड़ी समस्या से उबर कर निकल आना। To make a miraculous comeback after a seeming ensure insurmountable या सेटबैक। अगला दिया हुआ है rock the boat. Rock the boat. अब ध्यान दीजिए, एक बोट है जिस पे हम लोग बैठे हैं और उस पे एक पत्थर रख दिया गया, बड़ा सा पत्थर, और बड़ा सा पत्थर रखने की वजह से बोट संतुलन में नहीं होता है, उसकी संतुलन बिगड़ जाती है। तो रॉक द बोट का मतलब होता है संतुलन बिगाड़ना। रॉक द बोट का मतलब संतुलन बिगाड़ना, to disturb a situation which was otherwise stable. Next दिया हुआ है रोलिंग, रोलिंग स्टोन। ध्यान दीजिए, ये हमारा है रोलिंग स्टोन। रोलिंग स्टोन का मतलब होता है लुढ़कता हुआ पत्थर।
रोलिंग स्टोन का मतलब लुढ़कता हुआ पत्थर, अर्थात जिसमें पेंदा ना हो, हम हमेशा क्या करता रहे, लुढ़कता रहे, जो स्थिरता के साथ कार्य नहीं करता है, अ रेस्टलेस पर्सन बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? अ रेस्टलेस पर्सन। नेक्स्ट दिया हुआ है royal road. Royal road, royal road का मतलब होता है शाही, साम, आसान रास्ता। रॉयल रोड, रोड मतलब रास्ता, रॉयल मतलब रॉयल्टी से जहाँ जिस रोड पे चला जाए वो रास्ता कैसा होता है, आसान होता है। तो रॉयल रोड का मतलब होता है आसान रास्ता। An easy or direct way of achieving a desire result. Next दिया हुआ है rule the roost. Rule the roost, roost का मतलब होता है जड़ या अड्डा कह सकते हैं। रूल माने होता है शासन, तो शासन का जहां पे जड़ होता है अर्थात वहां पे वो शासन रोब जमाएगा। तो रूल द रूस्ट का मतलब होता है रोब जमाना। जहां पे शासन का रूट होता है, जड़ होता है, वहां पे आप कुछ नहीं कर सकते हैं, शासन ही हावी होता है। तो रूल द रूस्ट का मतलब होता है रोब जमाना। टू डोमिनेट, क्या करना, टू डोमिनेट करना। नेक्स्ट दिया हुआ है run amok. Run amok, amok का मतलब होता है मतलब जिसके अमक का मतलब होता है सनक सवार हो जाना। क्या हो जाना? सनक सवार हो जाना। तो रन अमक का मतलब होता है सनक सवार होना। रन अमक का मतलब होता है सनक सवार होना। अमक का मतलब बेकाबू, ठीक है। तो रन अमक का मतलब क्या हो जाएगा? सनक सवार होना। मैड विथ मर्डरस फ्रेंजी, ठीक है। नेक्स्ट आइए हम लोग देख लेते हैं। अगला हमारा दिया हुआ है run in the same groove. Run in the same groove, same माने एक ही प्रकार के, ग्रूव माने होता है नाली जैसा, तो एक ही प्रकार नाली जैसे अर्थात एक ही प्रकार में रन करना, अर्थात एक ही नाले में अगर रन कर रहे हैं तो सामंजस्य बिठा के चलना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? सामंजस्य बिठा के चलना पड़ेगा। अर्थात run in the same groove का मतलब होता है संबंधों को मधुर बनाए रखना, संबंधों को मधुर बनाए रखना, run in the same groove. Next दिया हुआ और इसका English में क्या हो जाएगा? Maintaining a sweet relationship, maintaining a sweet relationship. Next दिया हुआ है run of the mill. Run of the mill, run of the mill का मतलब होता है सामान्य। देखिए पुराने समय में क्या होता था, ये रन ऑफ द मिल का मतलब है कोई मिल से प्रोडक्ट जब निकलता है तो क्या कहते हैं लोग उस पर ध्यान नहीं देते हैं, उसकी क्वालिटी पे ध्यान नहीं देते हैं, उसके किसी भी चीज़ पे ध्यान नहीं देते हैं। अर्थात रन ऑफ द मिल, अर्थात ये मिल से निकल रहा है तो सब अच्छा ही होगा, अर्थात सामान्य तरीके से वो चल रहा है। तो रन ऑफ द मिल का मतलब होता है सामान्य, एवरेज या कॉमन।
रेस्ट दिया हुआ है run the gauntlet. Run the gauntlet, run माने होता है दौड़ना, गॉन्टलेट माने होता है धातु के दस्ताने। देखिए रन द गॉन्टलेट यह एक प्रकार का पुराने समय में क्या होता था कि एक ग्रुप में, ग्रुप में किसी भी दोषी को जब पकड़ा जाता था तो उस दोषी को ग्रुप में दौड़ा दिया जाता था। अर्थात दो तरफ लाइन होते थे, उस लाइन के बीच में उस दोषी को दौड़ा दिया जाता था और उस दोषी को मारते थे लोग, डंडे से मारते थे, चाहे जिस तरीके से क्या करते थे, मारते थे। तो अगर उस ग्रुप में कोई दोषी, उस लाइन के बीच में अगर कोई दोषी दौड़ रहा है तो क्या करेगा, वो अपने मुंह को, हाथ को, पैर को बचाएगा। अर्थात रन माने दौड़ता है, द गॉन्टलेट का मतलब होता है धातु के दस्ताने पहन के दौड़ता है। तो जब निकलता है तो वो बुरे अनुभव के साथ गुजरता है। किससे गुजरता है? बुरे अनुभव के साथ। तो रन द गॉन्टलेट का मतलब होता है बुरे अनुभव के साथ या बुरे अनुभव से गुजरना, to go through an unpleasant experience. Next दिया हुआ है sail under false colours. Sail under false colours, तो ध्यान दीजिए सेल माने होता है नाव खेना। तो देखिए जब समुद्रों में नाव चलती है तो उस पे झंडा लगा होता है। क्या होता है? झंडा लगा होता है। किसी भी देश का अगर झंडा है तो अपने अपने अलग-अलग देश का झंडा होता है, लेकिन अगर उसी में कोई नाव दूसरे का झंडा लगा के चलता है तो वो क्या देता है? धोखा देता है। क्या देता है? धोखा देता है। तो सेल अंडर फॉल्स, फॉल्स माने गलत, कलर्स माने आप कह सकते हैं झंडा। तो फॉल्स झंडा, गलत झंडे को लगा के अगर वो नाव चल रहा है तो क्या दे रहा है? धोखा दे रहा है। तो सेल अंडर फॉल्स कलर्स का मतलब होता है धोखा देना, to pretend to be something that you are not. Next दिया हुआ है save one's skin. Save one's skin. अब देखिए गर्मियों में, गर्मियों में क्या होता है, लड़कियां अपनी स्किन को बचाने के लिए क्या करती हैं, ढके हुए होती हैं। तो सेव वंस स्किन का मतलब स्वयं को बचाना, सेव वंस स्किन का मतलब स्वयं को बचाना, to save one self. Next दिया हुआ है see eye to eye. See eye to eye मतलब होता है पूर्णतः सहमत होना। सी आई टू आई, जब कोई मीटिंग होती है तो उसमें जो हेड होता है <clears throat> किसी भी बात को लेकर वह सबको देखता है, अर्थात आई टू आई कांटेक्ट करता है, सहमति है कि नहीं है, तो उसको बोलते हैं सी आई टू आई का मतलब पूर्णतः सहमत होना, showing agreement और टू एग्री।
नेक्स्ट दिया हुआ है आपका see pink elephants, see pink elephants. अब देखिए एलिफेंट पिंक होता नहीं है, लेकिन अत्यधिक नशा के कारण उन चीज़ों को देखने, देखना जो वास्तव में ना होना। तो एक बहुत बड़ा ड्रिंकर होता है, वो एकदम नशे में होता है, तो वो जब देखता है तो वो हाथी उसको कैसा दिखता है, पिंक कलर में दिखता है, जो कि हाथी पिंक कलर में होता नहीं है। सी पिंक एलिफेंट्स का मतलब अत्यधिक नशा के कारण उन चीज़ों को देखना जो वास्तव में ना हो। Any visual hallucinations arising due to intoxication, ठीक है, इंटॉक्सिकेशन। तो ध्यान दीजिए इस तरीके से हम लोग देखते हैं सी पिंक एलिफेंट्स, अत्यधिक नशा के कारण उन चीजों को देखना जो वास्तव में ना हो। नेक्स्ट दिया हुआ है सी रेड। सी रेड का मतलब होता है गुस्से में होना। अरे देखते अरे लाल पीले हो रहे हैं, लाल पीले होने का मतलब गुस्सा होना। तो सी रेड का मतलब होता है गुस्से में होना, बी वेरी एंग्री। तो हम लोगों ने 20 इडियम्स कंप्लीट कर लिए हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कम, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा। ये चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि नए नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच सके। जी दोस्तों, हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।